नमस्कार, Puspa's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ अनानास की चटनी की recipe शेयर करूंगी, जो कि आप गर्मियों के मौसम में बहुत ही आसानी से अनानास खरीदकर ये चटनी की recipe बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अनानास की recipe कैसे बनाएं। एक अनानास को अच्छे से धोकर साफ करके उसको अच्छे से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट इस्तेमाल कर रही हूँ, किशमिश 20 पीस, शुगर इस्तेमाल कर रही हूँ 400 ग्राम, मस्टर्ड सीड्स है हाफ चम्मच और काला नमक है एक चौथाई चम्मच, और यहाँ पर रिफाइन ऑयल इस्तेमाल कर रही हूँ। सबसे पहले कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें 2 चम्मच रिफाइन ऑयल को ऐड करना है। रिफाइन ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए फिर इसमें मस्टर्ड सीड को ऐड करना है। रिफाइन ऑयल जब ठंडा रहे तब मस्टर्ड सीड को ऐड मत कीजिएगा। मस्टर्ड सीड थोड़ा सा चटक जाए इसमें तब अनानास को ऐड कर देना है। अनानास को ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम जो है वो हाई रखिए। गैस का फ्लेम हाई रख के कंटिन्यूअसली ऐसे चलाते हुए पका लेना है। अब इसमें मैं काला नमक को ऐड करूंगी। काला नमक ऐड करने से इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाता है और हाई फ्लेम में इसको पकाने से वो पानी अच्छे से सूख भी जाता है। ऐसे कंटिन्यूअसली चलाते रहना है। अब इसको 5 मिनट के लिए ढक के पका लेना है ताकि अनानास तब तक अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाए। अब 5 मिनट हो गया है। इसका ढक्कन जो है वो खोल लूँगी। खोल लेने के बाद इसमें मैं चेक कर लूँगी कोई भी एक्स्ट्रा पानी है कि नहीं। देखिए एक्स्ट्रा पानी भी सूख गया है और अनानास भी सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें मैं शुगर को ऐड करूँगी। शुगर आप अपने टेस्ट के अनुसार दीजिए। यहाँ पर मैं 400 ग्राम शुगर को इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो ज़्यादा भी कर सकते हैं या कम भी कर सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करके लो टू मीडियम फ्लेम में 8 से 10 मिनट तक कंटिन्यूअसली ऐसे चलाते हुए पका लेना है। चीनी जो है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और चीनी मेल्ट होने से इसके अंदर एक चिपचिपा भाव भी आएंगे। ऐसे कंटिन्यूअसली चलाते हुए पका लेना है। गर्मियों के मौसम में अनानास जो है वो आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। इसका आप चटनी बनाकर खा सकते हैं या आइसक्रीम भी बनाकर खा सकते हैं। आइसक्रीम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अब 8 से 10 मिनट हो गया है, चीनी जो है वो अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब देखिए इसमें एक तर आने तक ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। अब जब एक तर आ जाए इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देना है।
ड्राई फ्रूट्स ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब आप अच्छे से इसको मिक्स करेंगे उसके बाद इसका गैस का जो फ्लेम है वो ऑफ करके इसको ठंडा करके आप जार में भर के फ्रिज में रखकर एक से दो महीने तक खा सकते हैं। रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन पे इसका अनुभव ज़रूर शेयर कीजिए। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।